लल्लू सिंह के बयान के बाद इंडिया गठबंधन इस बात को समझाने में दलितों के बीच सफल हो गई कि संविधान खतरे में है और उसी का परिणाम है आज लल्लू सिंह खुद चुनाव हार जाते हैं। और दूसरी बात, भाजपा को एक तरीके से कमजोर करने का काम कोई किया है और जो लोग कह रहे हैं कि अयोध्या नहीं हारना चाहिए, इसकी शुरुआत अयोध्या से ही प्राची जी होती।
हम्म हम्म
तो सांसद के प्रति गुस्सा था और वो गुस्सा वोट में वोट में तब्दील हो गया।
यानी एक तरह से हम्म
और आज स्थिति की मकान तोड़े जा रहे थे तो वहां के नागरिक लल्लू सिंह के पास जा रहे थे, तो लल्लू सिंह कह रहे थे मेरा मामला नहीं है, ये योगी और मोदी से के पास आप जाइए।
हम्म हम्म नहीं मोदी जी।
अब बताइए जनप्रतिनिधि जाएगा कि जनता जाएगी?
और जाहिर सी बात है कि अयोध्या के सांसद न योगी थे न मोदी थे, वहां के सांसद थे लल्लू सिंह। और लोग अगर गए तो लल्लू सिंह के पास गए, लेकिन लल्लू सिंह इस बात को नहीं समझ पाए। उन्हें लगा कि शायद यहाँ पर मोदी मैजिक काम कर जाएगा, लेकिन सच्चाई ये है कि अयोध्या वासियों की अपने सांसद से कुछ अपेक्षाएं थी, उनकी कुछ जरूरतें थी जो शायद वहां के सांसद नहीं समझ पाए।
आप जो है जलकल से कैसे उनको सर्टिफिकेट दे दिया, नगर निगम से सर्टिफिकेट दे दिया और फिर कह रहे हो आप कागज लाओ। वही वाला हाल है, सी ए निवासी है कि नहीं प्रूफ करने के लिए, और उन्हीं को भी मुआवजा मिलेगा।
कि आप वहां के निवासी हैं, इस बात को प्रूव कर। हाँ।
और इसमें पचास परसेंट लोग नहीं दिखा पाए और उनको एक रुपया नहीं मिला और वो बेघर हो गए।
हम्म
गारंटी है वोट नहीं देगा। जिनका भूमि अधिग्रहण होगा और उनका मुआवजा नहीं मिलेगा वो गारंटी है वोट नहीं करेगा।
अरे अयोध्या वासी किसी के नहीं होते। अरे जो राम के नहीं हुए वो भला राम को लाने वाले के क्या होंगे। और वैसे भी त्रेता युग में मां सीता ने अयोध्या को ये श्राप दे दिया था कि उसे उजड़ा उखड़ा ही रहना है। अब जिस अयोध्या की नियति में उजड़ा उखड़ा रहना लिखा हुआ है, उसे भला ये सुख समृद्धि कैसे रास आएगी। जब से भाजपा ने अयोध्या की सीट हारी है, तब से सोशल मीडिया पर लगातार अयोध्या को कुछ इसी तरह से ट्रोल किया जा रहा है। भाजपा को एक बड़ा झटका लगा है, इसमें कोई संदेह नहीं, लेकिन अगर सबसे ज्यादा किसी सीट की चर्चा है तो वो है अयोध्या, यानी कि फैजाबाद लोकसभा सीट। कोई ये कह रहा है कि चार सौ पार के नारे ने भाजपा का बड़ा नुकसान किया है, तो कोई ये कह रहा है, खासतौर से विपक्षी समर्थक ये कह रहे हैं, कह रहे बड़का राम को लाने वाले हुए थे, दिखा दिया ना अयोध्या ने। लेकिन इस तर्क और कुतर्क के बीच आइए आज जरा तथ्यों पर बात की जाए, आइए जरा उन फैक्टर्स को समझा जाए जिसकी वजह से भाजपा ने अयोध्या जैसी सीट हार दी। तो अयोध्या की हार के पीछे क्या कारक रहे हैं, इस पर विस्तृत चर्चा करने के लिए हमारे साथ आयुष जी हैं। आयुष जी, बहुत स्वागत है आपका। आयुष जी, वैसे तो हमने टेलीविजन पर यह देखा ही है कि लोग चार सौ पार के नारे की बड़ी निंदा कर रहे हैं। लोग ये कह रहे हैं कि चार सौ पार के नारे का साइड इफेक्ट जो है वो भाजपा को सहना पड़ा।
लेकिन ये चार सौ पार का नारा अयोध्या से इसका क्या संबंध है, ये आज आप हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए, पहली बात कि बीजेपी ने चार सौ पार का नारा दिया, लल्लू सिंह इस नारे का उपयोग किए, ठीक है, अच्छी बात है, करना चाहिए, हर पार्टी के हर सांसद करते हैं चार सौ पार का नारा।
जी। जी। जी।
लेकिन उन्होंने क्या बयान दिया?
जी।
बयान ये दिया कि चार सौ एन डी ए जीतेगी और बीजेपी काफी मजबूत हो जाएगी उसमें, मतलब तीन सौ सत्तर बीजेपी ने नारा दिया था तीन सौ सत्तर, उस नारे को समझा रहे थे, हाँ समझा समझा रहे थे एन डी ए को चार सौ और बीजेपी को तीन सौ सत्तर।
हम्म। जी। जी। हम्म। उसको राउंड ऑफ करके लोगों ने चार सौ कर दिया। हम्म। अच्छा।
उसके बाद चार सौ जब पार हो जाएंगे उसके बाद हम संविधान संविधान में संशोधन करेंगे, संविधान में बदलाव करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब उनकी सोच जो भी हो, लेकिन विपक्ष के लोग, इंडिया गठबंधन के लोग उस मुद्दे को लपक लिए, उस वीडियो को लपक लिए और पांच फेज तक इस मुद्दे को नहीं बनाया गया।
हम्म। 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 जी।
पांच से सात अंतिम चरण में जो चुनाव हुआ है संतावन सीट पे, जिसमें अयोध्या छठवें और सातवें में हुआ था, उसमें अयोध्या भी था, उसको लपका जाता है।
हम्म। जी। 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 हम्म।
लेकिन माहौल पहले से बनाया जा रहा है।
अच्छा।
लेकिन माहौल जब बनाया जा रहा था तो बीजेपी एक गलती करती है, लल्लू सिंह को उसी समय निष्कासित करना चाहिए था, क्योंकि लल्लू सिंह के बयान के बाद इंडिया गठबंधन इस बात को समझाने में दलितों के बीच सफल हो गई कि संविधान खतरे में है और उसी का परिणाम है आज सीटों की स्थिति देख रही है।
जी। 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 हम्म।
लल्लू सिंह खुद चुनाव हार जाते हैं और दूसरी बात, भाजपा को एक तरीके से कमजोर करने का काम कोई किया है।
हम्म।
और जो लोग कह रहे हैं कि अयोध्या नहीं हारना चाहिए, इसकी शुरुआत अयोध्या से ही प्राची जी होती,
हम्म। यानी एक तरह से अगर कहा जाए तो भाजपा के कम सीट आने का जो एक कारक रहा है, एक महत्वपूर्ण कारक रहा है, वो अयोध्या ही रहा है। क्योंकि अगर उसी समय लल्लू सिंह को निष्कासित कर दिया गया होता या उन पर कोई कार्रवाई की गई होती या टिकट नहीं दिया गया होता, तो शायद आज ये स्थिति जो है वो भाजपा की नहीं होती।
या टिकट नहीं दे दिया नहीं जी।
और चार सौ पार के नारे का केवल एक साइड इफेक्ट नहीं है, इसके और भी साइड इफेक्ट्स हैं, जैसे कि ओवर कॉन्फिडेंस। जाहिर सी बात है, कार्यकर्ताओं में एक विश्वास था कि चार सौ पार आ जाएंगे। जिस तरह से मोदी मैजिक काम करता है, जिस तरह से मोदी जी ने पिछली बार कहा कि इतने सीटें लेकर के आएंगे और उतनी सीटें आई, उसी तरह से ये कहीं ना कहीं भाजपा के नेताओं को विश्वास था कि इस बार भी मोदी मैजिक काम कर जाएगा, जिसकी वजह से वो ओवर कॉन्फिडेंस में रहे होंगे। क्या कहते हैं आप?
देखिए, कुछ कार्यकर्ता ऐसे थे जिनको लगता था कि भाई चार सौ पार होना ही है।
जी।
चार सौ पार होना, जैसे चार सौ पार का नारा देना बीजेपी के लिए तो ठीक बात है, लेकिन कार्यकर्ताओं की बात जब करेंगी तो एक कार्यकर्ता तो मान लीजिए नाराज थे लल्लू सिंह से, वो चाहते थे कुछ और, लेकिन हुआ नहीं तो घर बैठ गए।
हम्म। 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 जी।
लेकिन एक कार्यकर्ता ऐसे थे जो अति उत्साह में थे, वो सड़क और चौराहे पर जाते थे, कहते थे अरे भैया हमारा तो चार सौ पार आ ही जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
अरे भैया चार सौ नहीं तो तीन सौ पचास, चार तीन सौ पचास नहीं तो तीन सौ, तीन सौ से कम नहीं आए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हुआ तो वही दो सौ नब्बे तीन सौ के करीब आज।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज जो है स्थिति आप भी देख रही हैं, हम भी देख रहे हैं, इंडिया गठबंधन के लोग भी जोर लगा रहे हैं सरकार बनाने के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अति उत्साह चार सौ पार का अति उत्साह बीजेपी ले डूबा और लल्लू सिंह भी इसमें कमजोर दिखे और आज हाशिए पर हार गए।
हम्म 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 अच्छा आयुष जी, ये तो आपने कर दी ओवर कॉन्फिडेंस की बात। एक वजह और जो मुझे लगती है वो ये है कि भाजपा के जो नेता रहे हैं, जो सांसद रहे हैं, मुझे लगता है कि ये लोग सोशल मीडिया पर अधिक दिखाई पड़े, जमीन पर उतना अधिक नहीं दिखाई पड़े। कुछ ऐसा ही अयोध्या पर हुआ है, अयोध्या में हुआ है। हो सकता है कि लल्लू सिंह ने जो है वो काम किया होगा, लेकिन जिस तरह से उन्हें दिखना चाहिए था अयोध्या में, अयोध्या वासियों के साथ, उस तरह से वो नजर नहीं आए हैं। सही हूं मैं?
जी बिल्कुल, इसको मैं समझा रहा हूं इस तरीके से।
हम्म हम्म
केंद्र सरकार का और प्रदेश सरकार का ध्यान अयोध्या में था।
हम्म
लल्लू सिंह वहां के सांसद हैं।
जी।
लल्लू सिंह जब मकान तोड़े जा रहे थे, मकान की बात हम करेंगे ना, वहां मकान की बात, मकान तोड़े जा रहे थे तो वहां के नागरिक लल्लू सिंह के पास जा रहे थे।
हम्म जी बिल्कुल। हम्म हम्म
तो लल्लू सिंह कह रहे थे मेरा मामला नहीं है, ये योगी और मोदी से के पास आप जाइए।
नहीं, मोदी जी
अब बताइए जनप्रतिनिधि जाएगा कि जनता जाएगा?
बिल्कुल बिल्कुल सही बात, बिल्कुल।
जनप्रतिनिधि बात करेगा ना, चाहे योगी आदित्यनाथ से बात करेगा, चाहे मोदी जी से बात करेगा।
हम्म
आपकी इतने परियोजना लाने के बाद अयोध्या में हमारे अयोध्या नगरवासी के लोग नाराज हैं और वो भाजपा के वोटर हैं, लेकिन लल्लू सिंह इस बात को भी मोदी और योगी के पास न नहीं पहुंचा पाए।
जी हम्म हम्म
और एक तरीके से मैं आरोप लगा दूं कि गुमराह की, और जो समन्वय जनता और जो सांसदों के समन्वय होना चाहिए वो नहीं बन पाया और उस संवाद जो है मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री तक नहीं पहुंच पाया।
हम्म हम्म सांसद के बीच में होना चाहिए जी। हम्म हम्म
और ये सिर्फ सोशल मीडिया पर दिख रहा था कि अयोध्या में काम हो रहा है, तो इतने हजार करोड़ का काम हो रहा है, इतने लाख करोड़ का काम हो रहा है।
हम्म हम्म
आप भी देखिए अयोध्या अयोध्या बदल रहा है।
परियोजनाएं आ रही हैं।
अयोध्या जब यहाँ से गोरखपुर या पूर्वांचल नहीं पूरे देश से कोई जा रहा है तो भावुक हो जा रहा है, लेकिन अयोध्या के लोग भावुक क्यों नहीं हुए?
बिल्कुल। हम्म
ऐसा नहीं राम के प्रति गुस्सा है, भगवान राम के प्रति नहीं, भारतीय जनता पार्टी से क्यों नाराज थे, वहां के सांसद से क्यों नाराज थे, वहां के लोग भावुक क्यों नहीं हुए?
हम्म हम्म हम्म
ये लोग सोशल मीडिया पर आज सवाल कर रहे हैं।
जी, जैसा कि हम आपको बताते रहे हैं कि वहां पर जिन लोगों के मकान टूटे हैं, जिन लोगों के जो है वो दुकानें टूटी हैं, वो कहीं ना कहीं नाराज थे। और जाहिर सी बात है कि अयोध्या के सांसद न योगी थे न मोदी थे, वहां के सांसद थे लल्लू सिंह। और लोग अगर गए तो लल्लू सिंह के पास गए, लेकिन लल्लू सिंह इस बात को नहीं समझ पाए। उन्हें लगा कि शायद यहाँ पर मोदी मैजिक काम कर जाएगा, लेकिन सच्चाई ये है कि अयोध्या वासियों की अपने सांसद से कुछ अपेक्षाएं थी, उनकी कुछ जरूरतें थी जो शायद वहां के सांसद नहीं समझ पाए और इसी वजह से भाजपा को ये दिन देखना पड़ रहा है। अच्छा आयुष जी, मैं जरा बात आपसे इस बात पर भी करूंगी क्योंकि लल्लू सिंह की छवि को लेकर के भी सवाल उठ रहे हैं। लोग ये कह रहे हैं कि वो कहीं ना कहीं भूमि अधिग्रहण के मामलों में भी संलिप्त रहे हैं, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, जहां जहां तक आप खबर भी देख रही हैं, इस तरह का चीजें अखबारों में भी आ रही है, चैनलों में भी आ रही है।
जी। हम्म
लल्लू सिंह जब भूमि अधिग्रहण भूमि भूमि का अधिग्रहण अयोध्या में किया जा रहा था और मकान टूट रहे थे, उस समय लल्लू सिंह की भूमिका देखिए।
हम्म हम्म हम्म।
लल्लू सिंह की भूमिका को समझिए मैं बार बार कह रहा हूं, जनता से संवाद।
जी। हम्म।
जनता उनके पास जा रही थी, रो रही थी, गिड़गिड़ा रही थी कि आप हमारे सांसद हैं, आप ही हमारी बात को योगी जी तक पहुंचाइए, मोदी जी तक पहुंचाइए।
बिल्कुल,
लेकिन वो कह रहे थे विकास हो रहा है, विकास हो रहा है। और कुछ लोग तो दबी जुबान ये भी कह रहे हैं कि अधिग्रहण के खेल में जो औने पौने दाम पर लिया गया है वहां के, चाहे एयरपोर्ट के नाम पर, चाहे अस्पताल के नाम पर, या मंदिर को और विराट बनाने के लिए लिया गया है, औने पौने दाम पर इसका खेल हुआ है। और लोग बता रहे हैं दबी जुबान कि इसमें सांसद जी भी संलिप्त है। तो सांसद के प्रति गुस्सा था और वो गुस्सा वोट में वोट में तब्दील हो गया। और आज स्थिति देखिए।
गौर करने वाली बात तो यह भी है कि धर्म की राजनीति पर जाति हावी हो गया। भाजपा ये नहीं समझ पाई कि केवल धर्म की राजनीति से सत्ता की सीढ़ियां नहीं चढ़ी जा सकती हैं, जातियों को भी साधना होगा, तभी जाकर के ये सफर पूरा होगा। जैसा कि हम अयोध्या के बारे में बात कर रहे हैं, कुछ ऐसा ही अयोध्या में भी रहा है। जाति फैक्टर अयोध्या में रहा है, जिसे भाजपा नहीं समझ पाई, लेकिन विपक्षी पार्टी बखूबी समझ गई। जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में पी डी ए फॉर्मूला पर जो है वो विपक्षी पार्टियां काम कर रही थी और यही काम जो है वो अयोध्या में भी हुआ है। अयोध्या में किस तरह से पी डी ए का इस्तेमाल करके जातियों को साधा गया है, आप हमारे दर्शकों को बताइए।
देखिए प्राची जी, बहुत अच्छा शानदार सवाल है।
धन्यवाद।
अयोध्या में भी पी डी ए फार्मूला अपनाया गया, आप कह रही हैं दो हज़ार चौदह के चुनाव में, उन्नीस के चुनाव में यही जातियां थी, लेकिन यही जातियां भाजपा को एक लाख, दो लाख, तीन तीन लाख से जिताई।
जी। तो क्या उस समय मोदी मैजिक था?
मोदी मैजिक था और आज भी मोदी मैजिक है, लेकिन इस बार लोग कमल का फूल नहीं दिखे। मोदी जी के कहने पर कमल का फूल तो हम दबाएंगे, लेकिन प्रत्याशी जहां अच्छा होगा वहां, जहां प्रत्याशी हमारे काम का नहीं, वहां मोदी जी आपका नाम भी नहीं। लोगों ने ये सोचा और ये अयोध्या में भी अपनाया गया। वही जाति मोदी जी को वोट करती थी, वही जाति इस बार पी डी ए के साथ रही। जो अवधेश कुमार जी वहां के उम्मीदवार, नौ बार का विधायक, समाजवादी पार्टी ने नौ बार के विधायक को आजमाया, जिसको कोई प्रदेश में जानता, जानता भी नहीं था, मैं भी नहीं जानता था, मैं भी नहीं जानता था, लेकिन वो कद्दावर नेता थे, जमीनी स्तर पर काम करते थे।
नाम भी हम लोग
और आपको बता दें, आश्चर्य होगा आपको कि ब्राह्मणों के बीच में भी वो बैठते थे और ब्राह्मणों में भी वो एक तरीके से ब्राह्मणों में कहा जाए तो उनका जो है प्रदर्शन बहुत अच्छा रहता है, ब्राह्मण भी उनको पसंद करते थे अब आप कहेंगे कि जाति की बात करिए, पासी समाज से हैं वो, पासी समाज वहाँ दस से पंद्रह परसेंट है।
जी। जी।
मुसलमान कहा, देखिए परसेंटेज की जो बात है, मैं जाति की बात, जाति की जनगणना नहीं हुआ, अठारह परसेंट मुसलमान है, ओ बी सी की आबादी बीस परसेंट के करीब है, ब्राह्मणों की आबादी बहुत अच्छी है, छह परसेंट राजपूत है।
जी। जी।
गरीब तबका जो है, गरीब में गरीब में दलित भी हैं, ओ बी सी भी हैं और ब्राह्मण भी हैं।
जी।
जिनका मकान टूटेगा गारंटी है वोट नहीं देगा।
जिनका भूमि अधिग्रहण होगा और उनका मुआवजा नहीं मिलेगा वो गारंटी है वोट नहीं करेगा।
वो भी नहीं देगा जी।
इस मुद्दे को समाजवादी पार्टी ने लग लपटा।
हम्म
पी डी ए भले से फार्मूला था पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक, लेकिन अगड़ा भी वहां वोट किया है समाजवादी पार्टी को, और इस चीज को भारतीय जनता पार्टी तो एकदम भाप नहीं पाई और लल्लू सिंह भापते हुए भापना नहीं चाहते।
हम्म या शायद कहीं ना कहीं भाजपा को ये लग रहा था कि ये वो अयोध्या है जहां पर हिंदुओं की संख्या सबसे अधिक है, तो कहीं ना कहीं उसको ये गुमान रहा होगा कि भाई हिंदू जब इतनी संख्या में है तो जाहिर सी बात है वोट मुझे मिलना है।
प्राची जी, मैं आपको टोकूंगा, जब पिछली बार हम लोग अयोध्या गए थे, हमारी टीम गई थी, आप भी गई थी, तो वहां के लोग क्या कह रहे थे?
जी जी जी।
वहां के लोग
पहली बार की अगर बात करें तो पहली बार लोग नाराज थे, हमने वीडियो भी की थी उसकी।
जी लोग नाराज थे और लोग अपने मकानों को दिखा रहे थे कि बाबू मैं लचदाना बेचता हूँ, बाबू हम लोग भूजा बेचते हैं, हम चाहते हैं कि और सुंदर बने भगवान राम का मंदिर, बहुत सुंदर बने, लेकिन हमको मुआवजा मिल जाए।
हम्म हम्म जी हम्म लेकिन हमें मुआवजा मिल जाए। जी
अब सरकार ये कह रही है कागज दिखाओ। अब दो साल से दो सौ साल से जो व्यक्ति रह रहा है वो तो अयोध्या का निवासी है, वोटर कैसे आप बना दिए, राशन कार्ड कैसे दे दिए?
हम्म हम्म
सरकार को सोचना चाहिए ना।
हम्म
आप जो है जलकल से कैसे उनको सर्टिफिकेट दे दिया, नगर निगम से सर्टिफिकेट दे दिया, और फिर कह रहे हो आप कागज लाओ।
हम्म हम्म क्या आप वहां के निवासी हैं, इस बात को प्रूव कर।
वही वाला हाल है, सी ए निवासी है कि नहीं प्रूफ करने के लिए, और उन्हीं को भी मुआवजा मिलेगा।
हाँ।
और इसमें पचास परसेंट लोग नहीं दिखा पाए और उनको एक रुपया नहीं मिला और वो बेघर हो गए।
हम्म
अब बेघर जब आदमी होता है
देखिए ये ये मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा कारण रहा है अयोध्या में लोगों की नाराजगी का, क्योंकि उन लोगों से जो लोग अयोध्या में आकर के बसे हैं, और ऐसा नहीं कि चालीस पचास साल से बस रहे हैं, उनकी पुरखे उनके पूर्वज जो है वो वहां पर अपने मकान बनाए और वो कागज, हाँ बिल्कुल, उस समय ना डिजिटल इंडिया हुआ करता था, ना उस समय के लोग इतने जागरूक हुआ करते थे कि वो कागज तैयार करके रखे।
वो कागज के बारे में सोचे नहीं।
लेकिन उन लोगों से जब कागजात मांगे जाते हैं तो शायद उन लोगों को ये बात बुरी लगती है, अयोध्या वासियों को ये बात बुरी लगती है कि उनके अयोध्या वासी होने का प्रमाण मांग रही है मोदी सरकार।
एक व्यक्ति ने हमसे कहा कि आप भगवान राम से कागज मांगिए, क्योंकि वही हमारे बारे में जानते हैं कि मैं यहाँ का यहाँ का।
जी हम्म कि यहाँ का हूँ या नहीं हूँ।
बहुत भावुक हो गया वो व्यक्ति।
जी
उसने कहा कि भगवान राम से कागज मांगिए, हमसे मत मांगिए, वो मेरे बारे में जानते हैं, लेकिन आप नहीं जानते हो।
जी
आप यहाँ के सांसद हो, आप नहीं जानते हो, आप सरकार और जनता में समन्वय बनाने का काम नहीं कर पा रहे हो, आप जनप्रतिनिधि हो, हम भाजपा ही हैं। यहाँ तक लोग कह रहे थे कि हम भारतीय जनता पार्टी को जीवन भर वोट किए, लेकिन इस बार हम कतई नहीं करेंगे।
बिल्कुल, बहुत सारे लोग हमें भाजपा ही जी
और इस मुद्दे को पवन पांडे जो कि स्थानीय विधायक रहे हैं, अब तो पूर्व विधायक हो गए हैं, सपा सरकार में मंत्री रहे हैं, वो समन्वय सेतु बनाने का काम किया और उस मुद्दे को उन्होंने उठाया। और जब कोई मुद्दा उठाता है, हमको लगता है कि आप हमारे साथ लड़ रही हैं, तो हम जो आपके साथ लड़ूं।
बिल्कुल, तो हमें ये समझ में आता है कि वो हमारा मसीहा है और कुछ इसी तरह का जो है अयोध्या में हुआ है। अच्छा, अब मैं बात करती हूँ जरा अयोध्या की उन तस्वीरों के बारे में जो आपको सोशल मीडिया पर दिखाई गई।
आपको दिखाया गया कि वहां के साधु संत बहुत हर्षित हैं, प्रफुल्लित हैं, भावुक हो चुके हैं प्रभु श्री राम के मंदिर बनने के बाद। लेकिन वही साधु संत क्या वाकई में खुश थे? क्या जो तस्वीरें आपको दिखाई जा रही थी वो बिल्कुल सच थी? असल में नहीं थी। अगर होती तो आज परिणाम कुछ और होते। साधुओं के बीच में दो भाग हो गए थे। एक साधु वो थे जो भाजपा के साथ थे, वो इसलिए क्योंकि वो राम मंदिर से खुश थे, लेकिन वहीं साधुओं का एक गुट ऐसा भी था जो भाजपा की मुखालफत कर रहा था। उसके बारे में आयुष जी हमारे दर्शकों को बताइए।
मुखालफत इसलिए कर रहा था, वो राम मंदिर से उसको कोई दिक्कत नहीं था, राम मंदिर बने, विचारों का समर्थन नहीं कर रहा था।
जी
वो कहता वो कह रहा था कि हम भाजपा को सपोर्ट, जैसे हम साधु हैं, हम राजनैतिक व्यक्ति नहीं है, साधु को राजनैतिक व्यक्ति नहीं होना चाहिए, उनके कहने का तात्पर्य।
हम्म जी हम्म
और उनको लोग विपक्ष में जोड़ ले रहे थे।
हम्म
और कौन जोड़ रहा था? साधु ही साधु का विरोध कर रहा था। उनको बताया जा रहा था कि ये अखिलेश यादव के करीबी है, क्योंकि होटल
मैं नहीं समझ, थोड़ा एक्सप्लेन करिए इस चीज को।
जी बिल्कुल, अखिलेश यादव पूजा कराने जब जाते थे तो पूजा करने जाते थे, क्योंकि राम मंदिर आंदोलन में उनके पिताजी की भूमिका बहुत संदिग्ध रही।
हाँ हम्म हम्म जी
मुलायम सिंह यादव कार सेवकों को मरवाने का आरोप मरवाने का आरोप है, तमाम तरह की इस तरह की चीजें हैं।
हम्म जी
तो अखिलेश यादव जब पूजा करने गए थे अयोध्या एक बार, तो उसके बाद बहुत सारे साधु संत उसका विरोध किए, लेकिन बहुत सारे साधु संत उन्होंने कहा सबके लिए दरवाजा खुला हुआ है, भगवान राम सबके हैं।
हम्म जी जी
इसी बात से समझिए, तो वो लोग पूजा करवाए, पूजा अर्चना कराए, उसके बाद से उनको मान लिया गया कि अखिलेशवादी वाले लोग हैं।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद एक मानवीय स्वभाव होता है, अखिलेश जी उनसे जुड़ गए होंगे, साधु भी उनसे जुड़ गए होंगे, तो माना जा रहा था कि अखिलेश के लोग अखिलेश वाले साधु, और वही साधु जो लोग आंदोलन कर रहे थे, जो लोग विरोध कर रहे थे, उनका साथ देने लगे और बी जे पी का मुखालफत कर रहे थे, क्योंकि उनको लगता है कि जो भूमि, जो मकान टूट रहे हैं और जिनका मुआवजा नहीं मिल रहा है वो मिलना चाहिए।
अच्छा हम्म जी हम्म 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 हम्म
और वहीं भाजपा वाले साधु जो भारतीय जनता पार्टी का राग अलापते हैं, बोलते हैं, उनको उनके पास कोई जवाब नहीं था।
हम्म
प्राची जी, आप भारतीय जनता पार्टी में रहकर, मैं आप ही से सवाल कर रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी में रहकर भाजपा के गलत नीतियों का विरोध कर पाएंगे?
हम्म
जो आपको लगे कि गलत है, आप चुप हो जाएंगे, आप चुप हो जाएंगे।
हम्म हम्म जी
लेकिन उन साधुओं को मौका मिला जो साधु भाजपा के गलत नीतियों का मुखालफत करते थे, और वो साधु उस उन साधुओं को समाजवादी पार्टी का बताया गया, और उस वही साधु उन उन लोगों के लिए जिनके घर पर बुलडोजर चला, जिनके मकान को तोड़ा गया, जिनको ये कहा गया आपके पास कोई कागज नहीं है, उनका प्रतिनिधित्व किए, और वही लोग समाजवादी पार्टी के साथ हो गए, और समाजवादी पार्टी के लोग साधु के साथ, और साधु जो है जनता को समझाए, जनता उसके बाद समझ गई कि इस बार विकल्प के रूप में लल्लू सिंह नहीं है, अवधेश कुमार है।
हम्म हम्म उनका प्रतिनिधित्व करने लगे। हम्म तो दोस्तों, ये हमारे साथ आयुष जी थे। आयुष जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ अपना अनुभव, अपनी जानकारी साझा करने के लिए। मुझे लगता है कि अयोध्या की हार के कारक क्या रहे हैं, ये हमने आपको अपने अनुसार विस्तृत तरीके से बता दिया है। अगर आपको लगता है कि हमसे कोई तथ्य छूट गया है तो उसके लिए हमें क्षमा करिएगा, लेकिन ऐसी और भी वीडियोस हम आपके सामने लेकर के आते रहेंगे, क्योंकि चुनाव के परिणाम घोषित हो चुके हैं। अभी सरकार फिलहाल नहीं बनी है, सरकार को लेकर के भी आपके मन में तमाम सवालात होंगे, वो हमें कमेंट बॉक्स में आप जरूर डालिएगा। ऐसे आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए, देखते रहिए Gorakhpur Live. नमस्कार।